तो हेलो एंड welcome again दोस्तों।
हेलो एंड welcome भाई साहब प्यार चल रहा है, बहुत ज़बरदस्त प्यार।
भाई साहब डंकी के लिए जो प्यार चल रहा है बहुत ज़बरदस्त प्यार चल रहा है। ये मूवी क्या पोस्टपोन हो गई है, एक नया पोस्टर रिलीज हुआ है और अभी तक शायद कुछ ही लोगों ने देख भी लिया होगा और नहीं देखा होगा तो अभी आपको मैं बता दूंगा कि क्या क्या चल रहा है मार्केट में।
पोस्टपोन हो गई, हुआ है और देखा होगा तो बता दूंगा चल रहा है मार्केट
करीबन दो घंटे या ढाई घंटे पहले एक पोस्टर रिलीज करा जाता है डंकी का 21 दिसंबर 2023 करके, जिसकी टैगलाइन बड़ी प्यारी दी गई थी, a soldier's journey to keep a promise.
करा जाता है दिसंबर 2023 प्यारी soldier journey to keep promise.
तो भाई साहब देखो, लोग क्या सोच रहे हैं कि मूवी पोस्टपोन हो चुकी है, दोबारा से वही हाइप सेट होने लग गई कि सालार से डर गई डंकी, या फिर वही चीज़ की शाहरुख खान प्रभास से डर गया, अपने डायनासोर से शाहरुख खान डर गए, राजकुमार हिरानी प्रशांत नील से डर गए।
भाई साहब देखो पोस्टपोन हो दोबारा वही शाहरुख खान डायनासोर से
तो भाई साहब ऐसा कुछ नहीं हुआ है। अगर ये सब सोच रहे हो तो चूतिया हो तुम, क्योंकि भाई मूवी पोस्टपोन नहीं हुई है, ऑफिशियली कहीं से भी नहीं आया है, ऑफिशियली शाहरुख खान के पेज से नहीं आया है, ऑफिशियली राजकुमार हिरानी की तरफ से ये चीज़ रिवील नहीं हुई है। हाँ, एक कहीं एक चीज़ मैं देख रहा था कि ये पोस्टर रिवील हुआ है, ये इंडिया से नहीं हुआ है, यूएई का कोई फेमस होगा बड़ा सिनेमा थिएटर, वहाँ से इन लोगों ने ये चीज़ रिवील करा है।
रिवील नहीं हुई है। एक मैं देख रहा हुआ है, से नहीं हुआ है, ये फेमस
और कारण ये बताया जा रहा है, मतलब इसके पीछे, इस पोस्टर के पीछे बताया ये जा रहा है कि ये मूवी इंटरनेशनली एक दिन पहले रिलीज हो जाएगी, बट ऑफिशियली जो 22 दिसंबर को रिलीज होनी इंडिया में वो उसी दिन होगी।
रिवील करा है। बताया जा रहा है, मतलब इसके पीछे पोस्टर के बताया ये जा रहा है कि ये इंटरनेशनल रिलीज हो जाएगी, थोड़ी इंडिया में वो उसी वही सब हवा हवाई बातें
तो भाई ये सब ना एक बार के लिए ऑब्वियसली हवा हवाई बातें लग रही है। क्यों? क्योंकि अगर इतनी बड़ी चीज़ें हैं तो भाई राजकुमार हिरानी क्या उनके हाथ में दर्द हो रहा था ये चीज़ें वो पोस्ट नहीं कर सकते, या फिर शाहरुख खान पोस्ट नहीं कर सकते?
दर्द हो रहा था, वो पोस्ट नहीं खान पोस्ट नहीं करता, बड़ा करियर था।
इतना ये मूवी इतना बड़ा प्रोजेक्ट है इनकी करियर का, और उसके बाद जो जवान पठान के साथ जो हाइप सेट कर रखी है और डंकी से इतनी ज़्यादा उम्मीदें हैं इनको, तो ये लोग क्या इतनी छोटी सी माइनर सी मिस्टेक कर सकते हैं कि ऑफिशियली यहाँ से रिलीज़ नहीं हो रहा है, कोई और आपका सहारा ले रहा है, कोई और आपके लिए चीज़ें रिलीज़ कर रहे हैं।
उसके बाद ये लोग क्या और आप रिलीज
तो भाई मैं बिल्कुल मान के नहीं चल रहा हूँ कि ये मूवी 21 दिसंबर को आने वाली है। बहुत से लोग दावा ठोक रहे हैं, ट्विटर पे मैं देख रहा था भाई, अचानक मैं ऐसे ही स्क्रॉल कर रहा था, देख रहा था कि अपडेट क्या चलनी क्या नहीं चलनी, तो अचानक ये पोस्टर सामने आया।
अचानक मैं स्क्रॉल
फर्स्ट टाइम इग्नोर किया, देन जब मैंने देखा कि यार लगातार पोस्टर आ रहे हैं, उसके बाद मैं मेन थंबनेल पे गया तो ट्रेंडिंग हैशटैग डंकी 1 नंबर पर ट्रेंडिंग चल रहा है इस टाइम पर।
हैशटैग
ये चीज़ पहली बात तो ये बड़ा प्यारा लगा कि यार ये मूवी दिसंबर में आने वाली है।
यार ये दिसंबर में आने वाली है, लियो नंबर वन पर चल रही है, मूवी के लिए हाइप चल रहा है, में लियो दास, विजय,
इस टाइम लियो मूवी जो सबसे नंबर 1 पर चल रही है, लियो मूवी के लिए जो इतना हाइप चल रहा है ट्विटर पे, ट्रेंडिंग में हर जगह लियो दास, थालापति विजय, लोकेश कनगराज, मतलब लियो ब्लडी स्वीट, ऐसे वाले हैशटैग्स देख रहा हूँ और ट्रेंड कर रहे हैं ज़बरदस्त।
ऐसे वाले ट्रेंड
लेकिन उन सबको बीट डाउन कर कर हैशटैग डंकी ये नंबर 1 पर अभी चल रहा था।
बीट डाउन कर कर हैशटैग पर भी चल रहा था
तो ये चीज़ ना जनता, वही मैं कह रहा हूँ, फैंस इतना बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं इस मूवी के लिए। और बाय गॉड छोटी सी छोटी फेक अपडेट भी मिल रही है तो उसको बड़ा अच्छे से तवज्जो दे रहे हैं और बड़े अच्छे से उसको सेलिब्रेट कर रहे हैं भाई।
मूवी के लिए, तो उसको बड़ा अच्छे से दे रहे हैं और बड़े अच्छे से कर रहे हैं, बड़ा प्यारा
तो ये बड़ा प्यारा लग रहा है कि इस मूवी के लिए इतना ज़्यादा वेट करा जा रहा है। तो मैं वही कह रहा हूँ, ऑफिशियली कहीं से नहीं आया है।
तो मैं वही कह रहा हूँ, आया प्रोडक्शन हाउस
अगर प्रोडक्शन हाउस को या मेकर्स को, राजकुमार हिरानी को, शाहरुख खान को ये चीज़ अगर करनी थी कि 21 दिसंबर को रिलीज़ करना है तो भाई ये लोग पहले रिलीज़ करते।
तो पहले रिलीज
हाँ, ट्रेंडिंग टॉपिक मैं बताऊँ ट्विटर में कितना चल रहा है, अराउंड 19 के प्लस पोस्ट हो चुके थे, 19 के सिर्फ डेढ़ से दो घंटे के अंदर ही अंदर hashtag Dunki number one trend कर रहा है और 19 के प्लस के पोस्ट हो चुके हैं।
अराउंड 19 के प्लस पोस्ट हो चुकी
इतने ज़्यादा ये हाइप चल रही है, इतना ज़्यादा हाइप ये सेट करके बैठे हैं। तो भाई साहब एक बार के लिए ये सोचो ना कि ये बंदे ये सलार से डरेंगे क्या? बिल्कुल नहीं डरेंगे। प्रभास की पहले ही फॉर्म स्लो चल रही है, क्या उस बंदे से ये डरेंगे? बिल्कुल नहीं डरेंगे, क्योंकि फीडबैक ब्रांडिंग में फिर बोल रहा हूँ ना, जवान और पठान की जो ब्रांडिंग इन्होंने सेट कर रखी है वो इस मूवी को, डंकी को सीधा सीधा मिलने वाला है। राजकुमार हिरानी ये नाम ही काफ़ी है अपनी मूवी को बढ़ावा देने के लिए। कंपटीशन में कितनी कोई भी मूवी आ जाए सबको बीट डाउन कर देंगे ये। प्रभास का मैं कह सकता हूँ जी हाँ, अच्छा खासा कंपटीशन देंगे, दोनों मूवी का कोई घाटा नहीं होगा, अपना अपना बिजनेस करके जाएंगे। लेकिन ये मूवी पोस्टपोन नहीं हुई है। I don't know कि इंटरनेशनली ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को ही आएगी, लेकिन फिलहाल के लिए ऑफिशियली मेकर्स की तरफ से कुछ रिवील नहीं हुआ है, तो भाई मैं तो मान के नहीं चल रहा कि ये मूवी ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को आएगी। एक डेट है बाईस दिसंबर, क्योंकि इस डेट के लिए भाई लड़ रहे हैं, नाम खराब हो जाएगा अगर आपने ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को रिलीज कर दी। सीधा सीधा ट्रॉल हो जाओगे कि भाई आप डर गए, किससे? प्रभास से डर गए। हो ही नहीं सकता, हो ही नहीं सकता, क्योंकि जवान के सामने जब सालार आनी थी और सालार क्या कहते हैं दिसंबर में पहुंच गई, तो उस टाइम पे इतना ज़्यादा ट्रॉल हुए थे प्रशांत नील, प्रभास, सालार के मेकर्स कि शाहरुख खान से डर गए, ये वो दुनिया भर की बातें हुई थी उस टाइम पर। यही चीज़, ये मंजर, ये लोग तो कतई फील नहीं करना चाहते हैं। वेट करते हैं फिलहाल अभी तक जब मैं लास्ट अपडेट चेक कर रहा था, फिलहाल के लिए ऑफिशियली कहीं से नहीं आया है। एक आध फैन पेज में भी देख रहा था, लेकिन वहाँ पर भी यही पोस्टर ज़बरदस्त तरीके से ट्रेंडिंग कराया जा रहा है। ट्वेंटी सेकेंड दिसंबर को ही ये मूवी आनी है, सिर्फ इंडिया में नहीं वर्ल्ड वाइड आनी है, क्योंकि भाई बाईस दिसंबर को आना ये ना अब मजबूरी तो हो ही गई है। और दूसरा ये कि शाहरुख खान ने खुद अपने मुंह से, ना कि किसी पोस्ट से, ना कि ट्विटर हैंडल से, ना किसी इंस्टाग्राम पेज से, कहीं से भी नहीं, अपने मुंह से ये चीज़ रिवील करी थी, रिलीज करी थी जवान की सेलिब्रेशन पार्टी में एक अच्छे खासे इंटरव्यू में कि भाई डंकी आनी है बाईस दिसंबर को। उसके बाद डंकी के ऑफिशियल पेज पर आया था, उसके बाद ये ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है, उन्होंने ये चीज़ रिवील करी थी। तो भाई साहब मैं नहीं मान के चल रहा कि ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को ये आनी है। आप लोगों की क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बता के जाना। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।